टॉप फाइब बैस्त गेमिंग स्मार्टफून अंडर 40,000 तो भई अगर आप 40,000 के बजर में गेमिंग स्मार्टफून सर्च आउड कर रहे हो यह वीडियो श्पेशली आपके लिए ज्यादा समय खराब नहीं करते हैं बात करते हैं नंबर फाइब की नंबर फाइब की बा बात करूं आपको IPS LCD देखने को मिल जाती है जो कि 144 रिफ्रेश्ट के साथ देखने को मिल जाती है जो कि Gorilla Glass 5 की प्रोडेक्शन के साथ देखने को मिल जाती है फून जो है वो सॉलिड है ऐलुमीनियम फ्रेम के साथ देखने को मिलता है अगर गिर भी जाता है तो खराब देखने को मिल जाता है 64 प्लस 30 प्लस 5 MP जिस पर आप 8K वीडियो शूट कर सकते हो और 4K शूट भी कर सकते हो आपको तगड़ा चिपसेट देखने को मिल जाता है जो कि Snapdragon 865 प्रसेसर के साथ देखने को मिलता है बहुत अगर आपने हार्ड कोर गीमिंग करनी है आप सभी के G function मिल जाती लेकिन आपको 4 ke option तक भी नहीं देखने को मिलता है जो कि थोड़ा सा плюс पर आजा आते हो आप जा सकते हो smartphone ये भी पूरा आपको loaded देखने को मिल जाता है तो MA Lover आपके लिए profit लो सकते हैं अब ही अगर आपका बेड़ 40,000 है आप इस smartphone के और जा सकते हो आगे बात करते हैं number 4 की number 4 की बात करो number 4 पर यार मैंने रखा IQ 003 को तो सबसे पहले बही मैं आपको ये चीज़ बता देना चाहता हूँ कि आपको 5G smartphone तो मिली जाता है उसके साथ अगर आपने multi-tasking करने है high-siding पे अगर आपने gaming करने है तो आपकर सकते हो 40,000 के budget range में आपको 12GB RAM के साथ देखने को मिलेगा तो इसके specification भी बहुत ही जादा तगड़े हैं इसका design लोक वगरा भी बहुत अपर है ये तीन colors में देखने को मिलता है लेकिन जो इसका orange color आता है वो बहुत ही जादा मतलब इसको बहुत suit करता है 2020 में बहुत ये smartphone बिका है बहुत लोगों ने पसंद किया अगर मैं इसके chipset की बात करूँ आपको snapdragon 865 processor मिल जाता है जो कि 7 animated technology के साथ बेस्ट है इसमें आपको super amulet display मिल जाती है जो कि gorilla glass 6 की protection के साथ देखने को मिलती है इसके build quality की भी बात कर लेते हैं तो aluminum frame के साथ देखने को मिलता है glass bag के साथ मिलता है एंड मैं आपको बता देना चाहता हूँ यह 5 variant में देखने को मिलता है 6GB RAM के साथ 8GB RAM के साथ 12GB RAM के साथ एंड जो storage variant है वो आपको different देखने को मिल जाता है आपको core camera setup मिल जाता है 48MP plus 30MP plus 30MP plus 2MP जिस पर आप 4K video shoot कर सकते हो अगर मैं selfie की बातों को 16MP selfie मिल जाती है लेकिन आपको selfie में 1080p option मिलता है आपको 4K option नहीं देखने को मिलता 4400 mAh की battery देखने को मिल जाते है और fast charging की बात को आपको 55W का fast charging देखने को मिल जाता है तो बही main specification तो मैंने आपको बता दिये IQ 003 के अगर आपने इस smartphone के और जाना है आप इस smartphone के और भी जा सकते हो यह smartphone भी आपको बहुत ही ज़्यादा आप पर मिल जाता है 2020 में बहुत creators ने इनको पसंद किया तो बही अगर आप भी लेना जाते हो आप जा सकते हो इस smartphone के और अगर आपके multitasking करनी है gaming करनी है अगर आपको slim and stylish smartphone चाहिए आप सभी के लिए भी perfect deal हो सकता है IQ 003 आगे बात कहते है number 3 की number 3 की बात करूं number 3 पर यार मैंने रखा OnePlus 8 को तो बही अगर आप OnePlus लवरो आप इस smartphone के और जा सकते हो अगर मैं smartphone की बात करूं जब से पहले भी मैं आपको बता देना चाहता हूँ यह smartphone भी आपको 5G देखने को मिलता है color look design वगर आपको इसका भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यह भी smartphone जो है वो चार colors में देखने को मिलता है लेकिन इसको green color सच में बहुत ही ज़्यादा सूट करता है प्लस आपको Gorilla Glass 5 की protection देखने को मिल जाती है aluminum frame के साथ देखने को मिलता है आपको fluid AMOLED display मिल जाएगी जो की 90 refresher के साथ देखने को मिलती है अगर मैं बात को इसके chipset की तो इसमें भी आपको snapdragon 865 देखने को मिल जाता है जो की 7 nanometer technology के साथ based है अगर आपने highs adding पे gaming करनी है आप easily normally कर सकते हो यह smartphone 2 varied में देखने को मिलता है 8GB RAM के साथ and 12GB RAM के साथ जो भी मतलब जो भी varied में आप जाना जाते हो आप उसके और जा सकते हो आपको triple camera मिल जाता है 48 megapixel प्लस 60 megapixel प्लस 2 megapixel जिसपर आप 4K वीडियो शूट कर सकते हो 30 and 60 fps पर ठीक है आपको 60 megapixel के साथ selfie मिल जाती है जिसपर आप 1080p पर वीडियो शूट कर सकते हो अगर मैं बात करूँ इसके बैंटरी की तो आपको 4300 mh की बैंटरी मिल जाती है आप फास चार्जिंग की बात करूँ बहुत smartphone यह बेक्ए हैं तो अगर आपने इन smartphone की और जाना है आप इन smartphone की और जा सकते हो आप long time पर डबड़ा सकते हो अगर आपने gaming करनी है multitasking करनी है camera के according smartphone चाहिए display अच्ची चाहिए आप सबी के लिए ये दोनों स्माटफून पॉटेट हो सकते हैं अभी जादे समयकर आपको नहीं करते हैं नमबर टू की बात कर लेते हैं मैंने रखा हैं सांसटान गलैक्सी S20 FE के तो यार अगर मैं स्माटफून की बात करूं तो यार यह six colors में देखने को मिलता है सभी color आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद है और यह smartphone मुझे खुद को बहुत पसंद है अगर मेरा पज़ड़ आपफन के और जा सकते हो आपको 4K option मिल जाता है back camera में and front camera में भी आपको 4K option मिल जाता है और क्या चाहिए अगर आपने vlogging करनी है रील जबनानी है टिक टॉक को बनानी है फोटो क्लिक अट करनी है आप सभी के लिए perfect deal होने वाली है अभी बात कर लेते हैं इसके main specification की थोड़ा ऐसा deeply बात कर लेते हैं तो यह डिस्प्ले की बात करूँ इसमें आपको 6.5 इंच की डिस्प्ले देखने को मिलेगी जो की Super AMOLED डिस्प्ले जो की 120 रिफ्रेश्ट के साथ देखने को मिल जाते है तो Samsung के phones की खासेत होती है इनकी डिस्प्ले इनकी बैंटरी लाफ एंड इनक GB RAM के साथ जो भी बजर में सेट बैट आप उसके डिए सकते हैं अब को ट्रेपल कामरा मिल जाता है त्वेलों मेगापिक्सल प्लस ट्वालों मेगापिक्सल ठीक है पहले कले लगा था आपको फोर्ट के अप्शन मिल जाता बैक कैमरे में 32 मेपक्सल की सेल्फी मिल जाते है और सिस्थि में भी आपको फूर्ट के ऑप्षिन को मिल जाता आपको 4500 अमेज की बैटरी मिल जाती है फास्ट चाजिंग स्पोर्ट करता है बैट्टे पच्चीश व fixture प्रों के साथ प्लिस आपको वालस के चारजिंग भी दिखने Samsung Galaxy S20 FE बहुत ही ज़्यादा पर smartphone चला जाता है तो इस चीज़ को आप द्यान में रखना आगे बात करते हैं number one की number one की बहुत करूं number one पर यार मैंने रखा है Asus ROG Phone 3 को तो सबसे पहले भी मैं आपको यह चीज़ बता देना चाता हूँ पहले इसका प्राइस पचास हजार देखने को मिलता है लेकिन अभी इसका प्राइस कम हो गया वह लाउंच हो गया इसका प्राइस कम हो गया आपको देखने को मिल जाता है 40,000 के बजलिवेंज में वैसे इसका प्राइस है 41,000 इस चीज़ को आप द्यान में रखना अभी बात करते हैं इसके स्पेस्पिकीशन की के डिस्प्ले की बात करते हैं तो आपको 6.59 इसकी डिस्प्ले को मिल जाती है जो की मतलब इसके इसकी स्प्श्पिकिशन को स्मार्पूनmons सी बी सी बात है यार चिप सेट की बात को आपको स्नाप्रेगन 865 देखने को मिल जाता है जो कि 7 नानुमिटर टेकनोलोजी के साथ बेज़ है एंड मैं आपको बता देना चाहता हूं यह स्मार्टफून आपको पांच वेरेड में देखने को मलता है 8GB RAM के साथ 12GB RAM के साथ 16GB RAM के साथ एंड आपको ट्रिपल कैमरा मिल जाता है 65 Mbps plus 30 Mbps plus 5 Mbps पैले टू में लगाता है आप 8K वीडियो कर सकते हूं एंड 4K वीडियो शूट कर सकते हो बैक कैमरे में 24 Mbps के साथ साथ आपको सेलफी में आपको 4K आप्यों नहीं देखने को मिलता है आपको 6000 mm की बैट को ही ट्राइफोन के लिए अगर आप हार्डपोर स्मार्टफोन में नहीं अगर Penis को स्मार्टफोन के लिए तो यह अगर आपको ट्राइख नहीं होने स्मार्टफोन के तो यार अभी मैने आपको इतने स्मार्टफुन बता दिये जो भी आ प लेना जाता हो यही पर हुझात है अगर आपको मेरी वीडियो चिलेगे यह व्यूद को लाइक करें चिले Philip को उसको चाओ कर लेता है अभी मेलत है नाक्स वीडिए मेंने वीडिकों साथ